विदेशी रेसलर से राखिस सावंद को पंगा लेना ज्यादा महंगा पड़ गया उन्होंने विदेशी रेसलर को चड़ाया बस फिर क्या था विदेशी रेसलर ने तो अपना रूप ही दिखा दिया दरसल राकिस सावंद स्टेज पर गई और महिला रेसलर को चैलेंज देते हुए कहा कि यदि उसमें दम है तो उसके जैसा डान्स करके दिखाए इसके बाद दोनों के बीच मुकाबला शुरू हो गया तस्वीरों में आप देख सकते हैं और चैलेंज के बाद इस विदेशी महिला रेसलर ने राकिस सावंद को रिंग में उठा कर पटक दिया जिससे उन्हें काफी चोट आई है और तुरंत यून्हें अस्पताल में भरती कराया गया दरसल यह आयोजन हो रहा था पंचकुला में बिग फाइट के दौरान महिला रेसलर के भी मुकाबले रखे गए थे विदेशी महिला रेसलर रेवल ने फाइट चीतने के बाद ओपन चैलेंज देते वे कहा था कि यदि किसी भी भारती है महिला में दम है तो मुझसे आकर लड़े लेकिन कोई महिला तयार नहीं हुई इसके बाद राकिस सावंद स्टेज पर आ गई और महिला रेसलर को चैलेंज देते वे कहा गिया दि उसमें दम है तो उसके जैसा डांस करके दिखाए इसके बाद दोनों के बीच मुकाबला शुरू हो गया और विदेशी रेसलर को जैसे ही गुस्सा आया उस उसने राकिस सावंद को उठा कर पटक दिया उसके बाद राकिस सावंद को अस्पताल में भरती कराया गया इस वीडियो को आप शेयर जरू कीचे अपनी राय दीचे और हेडबलाइन से स्पोर्ट्स को अभी सब्सक्राइब कीचे